Hello friends, techie SIRJI YouTube channel पे आपका स्वागत है। दोस्तों, सीबीएसई ने सर्कुलर जारी करके बहुत सारे पॉइंट्स बताए कि किस तरह से एग्जाम होंगे, रीशेड्यूल होंगे, कैसे कैंसिल्ड हो गए हैं, एग्जाम का रिजल्ट कब आएगा। काफ़ी काफ़ी क्वेश्चंस उन्होंने दिखाए और नोटिफिकेशन को दर्शाया जिसमें सात पॉइंट थे। लेकिन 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 इसमें बहुत सारी ऐसी पॉइंट्स हैं जो कि सीबीएसई ने क्लियर नहीं किए और बच्चों के मन में काफ़ी क्वेश्चंस थे, उनके लगातार क्वेश्चन पे क्वेश्चन आ रहे थे और वो पूछ रहे थे कि सर ऐसा करने के बाद में क्या होगा। तो दोस्तों ध्यान से सुनो, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके एक एक क्वेश्चन का जवाब दूंगा। कितना असर पड़ेगा बच्चों के मार्क्स के ऊपर, क्या कंडीशंस होंगी और इस सर्कुलर की पूरी एबीसीडी आपको इस वीडियो के माध्यम से बताई जाएगी। तो वीडियो को अंत तक आपने देखना है और दोस्तों अपने दोस्तों को जरूर शेयर करना है और techie sir ji YouTube channel पे बने रहना है और लास्ट तक वीडियो को देखना, हो सकता है आपके काम की इसमें कोई ना कोई बातें जरूर निकलेगी। तो जो सीबीएसई ने जो सर्कुलर जारी किया था उसमें सात पॉइंट थे। सात पॉइंट्स में आप देखिए कि जो मेन पॉइंट्स हैं वो उनके P one, P one में क्या था कि एग्जाम शेड्यूल के बारे में बताया था कि एग्जाम जो शेड्यूल हमारा किया गया है वो कैंसिल कर दिया है, मतलब एक जुलाई से पंद्रह जुलाई के बीच में जो एग्जाम थे वो कैंसिल कर दिए गए। तो पहला पॉइंट तो बिल्कुल क्लियर है, इसमें कोई भी शक नहीं है। अब दूसरा पॉइंट क्या है, तो दूसरा पॉइंट क्या है कि जो परफॉर्मेंस हमारी दी गई है, तो जो बच्चों की जो परफॉर्मेंस है, जो असेसमेंट है वो भी उनकी की जाएगी और बच्चों की जो दसवीं और बारहवीं का है एग्जाम जो बच गए हैं उनके असेसमेंट स्कीम की जाएगी। और असेसमेंट स्कीम पी सेवन यानी कि जो हमारी पी सेवन असेसमेंट स्कीम है यहाँ पर इसके अकॉर्डिंग वो की जाएगी। इसको मैं अभी अंत में बताऊंगा पूरी अच्छी तरीके से। अब जो पॉइंट तीन है हमारा पी थ्री देखिए, तो जो डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट है वो पंद्रह जुलाई तक है। ये काफी जरूरी था कि रिजल्ट सीबीएसई को जल्द से जल्द देना जरूरी था क्योंकि सभी कॉलेजेस के एडमिशन स्टार्ट हो गए हैं, तो अगर ये रिजल्ट नहीं देंगे तो भी काफी बच्चों को दिक्कत होगी। और ये रिजल्ट जो हमारे कैंसिल कर दिए गए हैं इस एग्जाम से सीबीएसई को बहुत फायदा हुआ है क्योंकि उनको रिजल्ट बनाने में ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि ये पेपर होते वो शेड्यूल किया जाता, फिर वो उनको चेक किया जाता, फिर उनकी इवोल्यूशन में टाइम लगता, तो उनका सारा का सारा काम अब यहाँ पे ख़त्म हो गया। इसलिए वो बहुत जल्दी ही जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर कर सकती है, क्योंकि जितने भी एग्जाम्स हैं वो जो पहले हुए थे वो सारे के सारे चेक किए जा चुके हैं, उनका इवोल्यूशन किया जा चुका है। तो अब सारा का सारा डाटा सीबीएसई के पास है, केवल उनको सॉफ्टवेयर पे अपलोड करना है। तो बहुत सारे बच्चों का रिजल्ट पूछ रहे थे कि दसवीं का रिजल्ट कब आएगा सर, तो उनका पंद्रह जुलाई के आसपास ही सारा का सारा आ जाएगा। हो सकता है उससे पहले ही दस जुलाई के आसपास भी आ जाए, तो आपको निश्चिंत रहना है।
अब हमारा पी फोर कौन सा है, तो यहाँ पे आपको ध्यान से देखना कि पी फोर मतलब हमारा जो ऑप्शनल एग्जाम का है। तो यहाँ पे देखिए सीबीएसई ने क्या किया है कि एक ऑप्शन दे दिया है कि जैसे ही फेवरेबल कंडीशन होगी तो दोबारा से एग्जाम किए जा सकते हैं। तो वो दोबारा एग्जाम कौन करेगा, तो उसका ऑप्शन देना पड़ेगा बारहवीं क्लास के बच्चों को ही। तो ये ऑप्शन केवल और केवल बारहवीं क्लास के बच्चों के लिए ही है। तो इसमें दो तरह की, एक तो वो अपने आप ही डिसाइड कर ले कि भाई हमें एग्जाम देना है, या कुछ बच्चे सोचते हैं कि उनके मार्क्स कम रह गए हैं क्योंकि जो बेस्ट ऑफ थ्री है, जो भी इन्होंने असेसमेंट स्कीम बनाई उसके अकॉर्डिंग उनके मार्क्स कम आ रहे हैं, तो वो ये सोच के कर लेंगे कि हमें दोबारा पेपर देने हैं। तो यहाँ पे भी काफ़ी बड़ी दिक्कत है। देखिए अभी कोरोना के केस बढ़ते जा रहे हैं, इसी वजह से ये कैंसिल किए गए हैं। लेकिन अभी देश में आप देख पा रहे हो कि अभी भी कोई कंडीशन नहीं बची हुई है। यहाँ पे ये कंडीशन नहीं है कि जल्द ही अगस्त तक ये कंडीशन कंप्लीट हो जाएगी तो यहाँ पे एग्जाम किए जा सकते होंगे। अभी आगे बढ़ती जा रही है, बुरी कंडीशन हो रही है। तो यहाँ पर अब अगर कोई असेसमेंट अपना इम्प्रूवमेंट के लिए एग्जाम के लिए रख लेता है तो क्या कोई कंडीशन जो कॉलेजेस के लिए उसमें रखी गई है? भाई कॉलेज तो अपना काम करते रहेंगे। अगर मान लो किसी बच्चे के कम मार्क्स आए हैं और उसका एडमिशन कॉलेज में नहीं हो रहा है और वो चाहता है कि वो इम्प्रूवमेंट में फॉर्म भरे, लेकिन कॉलेज तो नहीं रुकेंगे ना। तो यहाँ पे कुछ भी क्लियर नहीं किया गया कि दिल्ली यूनिवर्सिटी या दूसरे कॉलेजेज हैं वो क्या इसका एग्जाम का इंतजार करेंगे फाइनल कंडीशन बनाने के लिए। तो यहाँ पे तो क्या हुआ, यहाँ पे तो बच्चों को अपना आप संतुष्ट ही होना पड़ेगा, जो मार्क्स सीबीएसई दे देगा उसी में संतुष्ट होना पड़ेगा। तो यहाँ पे मुझे काफी बड़ी कमी लगी इसमें और प्लानिंग की कमी लगी, क्योंकि बच्चों का यहाँ पे नुकसान हो रहा है। और कुछ मैं पूरा का पूरा डिटेल बताऊंगा आपको कि कहाँ कहाँ कैसे कैसे नुकसान होगा। आप बने रहे इस TECHY SIRJI यूट्यूब चैनल पे, तो पूरा का पूरा देखें इसको, थोड़ी लंबी हो सकती है लेकिन आपके लिए काफी इंफॉर्मेशन इसमें है। अब पांचवा पॉइंट है हमारा कि no further exam for class tenth. तो यहाँ पे भी बच्चे काफी पूछ रहे हैं सर हमारे एग्जाम हो सकते हैं क्या, हम भी इंप्रूवमेंट दे सकते हैं। तो मैं उनको फाइनल बता रहा हूं कि अब उनको कोई एग्जाम नहीं देना है। और हाँ, यहाँ पे भी कई क्वेश्चंस बता दिए कि जिन बच्चों ने स्टैंडर्ड मैथ्स ले रखा था वो कैसे आगे करेंगे। तो मैथ्स के कंफ्यूजन में भी बच्चे काफी फंसे हुए हैं कि वो कॉमर्स में या साइंस में कैसे मैथ्स ले पाएंगे, क्योंकि उनके कुछ के एग्जाम नहीं हो पाए हैं। तो यहाँ पे भी कुछ ना कुछ नॉर्थ ईस्ट के स्टूडेंट्स के का, साथ काफी प्रॉब्लम्स हैं, तो वो भी क्वेश्चन सीबीएसई से पूछे जाएंगे क्योंकि बच्चों की प्रॉब्लम है। और आप ट्विटर पे ये जरूर अपने क्वेश्चंस करते रहें सीबीएसई को टैग करके, ताकि उन तक ये क्वेश्चंस पहुंचे और वो कुछ ना कुछ इसका सॉल्यूशन निकाले। अब हमारा पी सिक्स है। पी सिक्स में है कि अगर बच्चे सेटिस्फाई हैं तो जो रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा उसमें वो सेटिस्फाई हो जाएंगे।
ठीक है, अगर वो डिक्लेयर है तो नंबर दो में जैसा भी आपको बताया परफॉर्मेंस इन कैंसल, तो उनका असेसमेंट के अकॉर्डिंग उनकी परफॉर्मेंस निकाल दी जाएगी, तो उनका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। देखिए रिजल्ट तो डिक्लेयर किया जाएगा ही, लेकिन उनके पास ऑप्शन है दोबारा से री एग्जाम देने का भी। तो ये चीजें भी क्लियर है आपके पास कि सभी बच्चों का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। अब वो रिजल्ट कैसे डिक्लेयर किया जाएगा वो सारा का सारा असेसमेंट स्कीम में आएगा हमारा। तो ये चीजें सबसे मेन है असेसमेंट स्कीम यानी कि पी सेवन। तो इसको आपने ध्यान से समझना है और इसी यही की पॉइंट है आपके मार्क्स का बनने का कि कैसे मार्क्स आपके बनेंगे। तो देखिए इसमें चार पॉइंट सीबीएसई ने दिए हैं। चार पॉइंट्स में आप ए पॉइंट्स देखिए, ए पॉइंट्स है students who all exam are completed. तो ये तो बिल्कुल क्लियर क्लियर है। लगभग दसवीं क्लास के बहुत सारे बच्चों के एग्जाम्स बच गए थे, एक्सेप्ट जो हमारे नॉर्थ ईस्ट के, दिल्ली के नॉर्थ ईस्ट के स्टूडेंट थे, उनके बहुत कम एग्जाम हुए थे। तो जितने जिन बच्चों ने एग्जाम जिनके हो गए उनका रिजल्ट तो भाई उसी के एग्जाम के बेस पे ही बनेगा, उनको कोई और वेटेज नहीं मिलेगी। जितने उनके पाँच एग्जाम हो गए, छह एग्जाम हो गए, उसी के आधार पर उनका पूरा का पूरा रिजल्ट तैयार कर दिया जाएगा। तो इसमें कोई कंफ्यूजन आप मत रखो कि जिसके कम, जिसके पूरे मार्क्स बन गए, जिसके पूरे एग्जाम हो गए हैं तो उनका कोई भी अब कुछ नहीं होगा, उनका रिजल्ट तैयार उसी के अनुसार बन जाएगा। अब बी पॉइंट पे हम देखते हैं, तो बी पॉइंट में क्या है कि कुछ बच्चों के ऐसा था कि तीन या तीन से ज्यादा एग्जाम हो गए थे, तो तीन से या तीन से ज्यादा एग्जाम होने के पे उनके जो बेस्ट ऑफ थ्री के एग्जाम्स हैं उसके आधार पर उनका रिजल्ट बनाया जाएगा। मान लीजिए तीन एग्जाम्स उनके जो ऊपर के हैं, इस पे भी मैं कई क्वेश्चंस बनाऊँगा, अभी भी इस पे क्वेश्चंस हैं, अभी भी इस पॉइंट्स पे बी और सी के ऊपर काफी क्वेश्चंस हैं और डी के ऊपर भी क्वेश्चंस हैं। ये इसी वीडियो में मैं आपसे शेयर करूँगा और आपसे बातचीत करूँगा, तो पूरी वीडियो आपने देखनी है और शेयर जरूर कर देना है ताकि सीबीएसई तक ये पॉइंट्स पहुँचे और इसके कुछ ना कुछ सॉल्यूशन दे। आप इसको पूरी तरह से आपने इसको घुमाना वीडियो को। तो स्टूडेंट्स जो तीन या तीन से ज्यादा जो एवरेज है उनको क्या है, उनके एवरेज मार्क्स लगा दिए जाएँगे जो भी मैक्सिमम उनके किए गए हैं। अब जो सी है तो सी में क्या है कि कुछ बच्चों के केवल तीन ही एग्जाम हुए थे, तो उनके क्या होंगे, उनके जो बेस्ट टू एग्जाम है उसका एवरेज इसमें बताया गया कि उसका एवरेज इसमें लगा दिया जाएगा। और जो हमारा डी पॉइंट है, कुछ ऐसे थे नॉर्थ ईस्ट के दिल्ली के काफी स्टूडेंट्स हैं जो दंगे वगैरह की वजह से जो एग्जाम नहीं दे पाए थे, तो उन बच्चों के लिए है कि उनका तो कोई एग्जाम ही नहीं हो पाया था। तो यहाँ पर भी उनका जो रिजल्ट है वो उनके परफॉर्मेंस के आधार पर होगा, इंटरनल के आधार पर होगा, प्री बोर्ड के आधार पर होगा, प्रोजेक्ट के आधार पर होगा। तो यहाँ पे जो बच्चे हैं उनको काफी नुकसान होगा, क्योंकि बच्चे काफी ज़्यादा ध्यान नहीं देते प्री बोर्ड के ऊपर और ऐसे ही वो कर देते, तो उनके प्री बोर्ड में मार्क्स कम रहे हैं, तो यहाँ पे उनको काफ़ी नुकसान उठाना पड़ेगा। तो यहाँ पे भी सीबीएसई को ज़रूर कुछ ना कुछ सोचना चाहिए कि बच्चों के नंबर अच्छे बनाए जाएं, कोई ना कोई कोई ऐसी स्कीम उन्होंने बनानी चाहिए ताकि बच्चों के नुकसान ना हो। तो आपका क्या राय है, आप इनमें से किस कैटेगरी में आप आते हैं? कि आपके क्या सारे रिजल्ट, सारे पेपर हो गए थे, या तीन से ज़्यादा एग्जाम हुए थे, या तीन एग्जाम हुए थे, या आपका एक या दो एग्जाम हुआ था? तो ए बी सी डी किस कैटेगरी में आप आते हैं, कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएं। अभी आगे कई क्वेश्चंस और हैं, तो ये सारी की सारी चीजें मैंने डिस्कस की हैं आपसे कि एग्जाम कैंसिल हो गया, एक से जुलाई तक का कैंसिल हो गया है, ये सारे मैंने पॉइंट्स आपसे डिस्कस किए। अब जो परफॉर्मेंस बेस्ड हमारी स्कीम चलेगी, अब जो हमारा पॉइंट फोर में है conduct conductive condition optional exam की, तो ये सारी मैंने अभी डिस्कस आपसे की हैं। तो ये काफ़ी मुश्किल है दोबारा से पेपर होना। अब हमारा जो मेन पॉइंट है वो ये है, तो पॉइंट्स में आप देखिए कि अकॉर्डिंग टू पॉइंट जो सेवन है हमारा बी और सी, तो बी और सी में क्या था, जिसके तीन या दो से ज़्यादा एग्जाम हो चुके थे, तो वहां पे क्या है, उनके जो एवरेज मार्क्स बनाए जाएंगे। तो इसमें जो सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि एडिशनल जो सब्जेक्ट्स हैं हमारे, क्योंकि एडिशनल सब्जेक्ट्स में बच्चों के मार्क्स काफ़ी अच्छे आते हैं, तो क्या उसको कंसीडर किया जाएगा बेस्ट ऑफ थ्री एग्जाम में? जैसे फिजिकल एजुकेशन का है तो बच्चों के उसमें अच्छे मार्क्स आते हैं, मान लीजिए किसी के 90 है, 95 है, क्या उसको बेस्ट ऑफ थ्री में कंसीडर किया जाएगा? इसके बारे में सीबीएसई ने इसमें कुछ भी नहीं बताया है। अब तो during the marks allotment in the cancelled exam does the relevant authority keep the percentage same? मान लो उनके सभी के एक जैसे तीन या तीन से ज्यादा है, तो क्या सभी के एक जैसे मार्क्स लगाएंगे? यहाँ पे भी वो बिल्कुल शांत है, कुछ नहीं सीबीएसई ने बताया। तो अब यहाँ पर क्या होता है कि यूनिवर्सिटी वगैरह में जाते हैं तो वहां पे एक लैंग्वेज हमारी जरूर से जरूर की जाती है, वहां पे उसको बेस्ट ऑफ फोर के लगाए जाते हैं। तो, तो बेस्ट ऑफ थ्री एग्जाम में क्या लैंग्वेज के सब्जेक्ट के लिए भी माना जाएगा, तो वो किस तरह से उसकी परसेंटेज बनाई जाएगी? तो यहाँ पर भी काफी उसमें क्वेश्चंस बने हुए हैं, यहाँ पे भी क्लैरिटी नहीं है। अब जो फोर्थ पॉइंट है हमारा, जो इसमें क्वेश्चन उठ रहा है कि does the student have the right to opt the marks under revaluation scheme under point of relevant authority and if yes then what are the timeline. तो यहाँ पर कुछ भी अप्रोच नहीं बताई गई है कि जो यूनिवर्सिटीज हैं वो क्या इंतजार करेंगी, कैसे करेंगी, ये कुछ नहीं बताया है। बच्चे अगर उन्होंने ऑप्ट कर लिया तो वो घूमते ही रहेंगे, क्योंकि अभी एग्जाम होने की कोई स्थिति नहीं लगती। आप बताइए क्या एग्जाम होने की स्थिति आपको लगती है?
कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तो मुझे तो लगता नहीं कि अभी इतनी जल्दी से एग्जाम हो पाएंगे, क्योंकि कोरोना के केसेस तो लगातार बढ़ते रहते हैं, तो बच्चे बीच में अटक जाएंगे, वो यूनिवर्सिटी उनको कोई बेनिफिट देगी नहीं और वो दोबारा से उनके मार्क्स वहां पे कम हो जाएंगे। अब हमारा क्या है कि जिनके एक या दो एग्जाम हुए हैं तो वहां पे भी इंटरनल असेसमेंट के लिए भी कोई ज्यादा कुछ इन्होंने खोल के नहीं बताया कि इंटरनल असेसमेंट किस प्रकार से हम कर पाएंगे। तो क्राइटेरिया क्या होगा इसके बारे में भी कुछ भी बातें यहाँ पे नहीं बताई है, जो कि नॉर्थ ईस्ट के जो बच्चे हैं वो काफी फंसे हुए हैं। अब आगे देख लेते हैं कुछ और इसमें पॉइंट्स। तो देखते हैं कि जो हमारे जो एग्जाम बचे हुए थे तो उनका जो एग्जाम थे वो हमारे मेनली जो थे ये हमारे एग्जाम थे भाई, देख लो, legal study, short hand, food production, Punjabi, Tamil, Telugu, Marathi, Hindi, informative practice, computer science, geography, business study, home science, biotechnology और सोशलॉजी। तो ये एग्जाम्स थे हमारे। तो यहाँ पर अब इसमें इन्हीं के मार्क्स उनके लगने हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, जो हमारे कॉमर्स के स्टूडेंट उन पे कुछ ज्यादा ही इफेक्ट इसमें पड़ेगा। आप ध्यान से सुने कि उन पे इफेक्ट कैसे पड़ेगा, ये बात मैंने ध्यान से समझी। देखिए अब की बार इंडियन इकोनॉमिक और डेवलपमेंट जो टॉपिक था, ये यहाँ पे बुक जो पहले ग्यारहवीं में लगी थी, ये अब की बार यहाँ पे लागू की गई है उन्नीस बीस में। लेकिन क्या है, ये जो बुक है वो बहुत ज्यादा स्कोर करने में इसमें बच्चे स्कोर ज्यादा नहीं कर पाते, तो इसका इफेक्ट उनके बेस्ट ऑफ थ्री मतलब जो एवरेज बनाई जाएगी उस पर इसका असर पड़ेगा। और क्योंकि जो बिजनेस स्टडी है, ध्यान से सुनना, ये बिजनेस स्टडी जो है वो काफी स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है और वही बचा हुआ है। अब वहां इकोनॉमिक्स में उनके मार्क्स कम हो गए, जबकि वो बिजनेस स्टडी में ज्यादा मार्क्स लेके आ सकते थे, तो यहाँ पे बच्चों को नुकसान होना ही होना है। तो यहाँ पे भी सीबीएसई को देखना चाहिए, क्योंकि बिजनेस स्टडी में ज्यादा से ज्यादा बच्चे स्कोर करते हैं, उनके काफी नब्बे नंबर तक, नब्बे सौ नंबर तक के उनके नंबर आते हैं। तो यहाँ पे जो एवरेज मॉडल है यहाँ इसकी दिक्कत आएगी। तो स्पेशली कॉमर्स के स्टूडेंट को यहाँ पे काफी नुकसान होने वाला है इस वजह से। तो अब आगे देखते हैं हम, तो इसमें एग्जाम्पल हम देखते हैं कि क्या होगा। एग्जाम्पल बेस्ड ऑन, अब देखिए कि इसमें हम एक कुछ एग्जाम्पल लेके चलते हैं। तो मान लीजिए यहाँ पे थ्री मार्क्स वाला जो हमारा रोल है, वहां पे अकाउंट्स में पिचानवे आए, इकोनॉमिक्स में पिचासी आए और इंग्लिश में पैंसठ और मैथ में सिक्सटी टू। तो यहाँ पे जब उनकी बनाई जाएगी मेरिट, तो यहाँ पे जो एडमिशन होता है यूनिवर्सिटीज में वहां पे परसेंटेज इंक्लूड की जाती है एक सब्जेक्ट के तौर पे। तो अब यहाँ पे अगर हम एवरेज लगा के चलें तो अकाउंट्स, इकोनॉमिक्स और इंग्लिश में हमारे जो एवरेज बनेंगे वो 81% उसके एवरेज बनते हैं। लेकिन जो यहाँ पे सर्कुलर बिल्कुल साइलेंट है कि किस तरह से मेंटेन किया जाएगा सेम परसेंटेज को, तो जो पेंडिंग बिजनेस स्टडीज का एग्जाम है वहाँ पे उनके मार्क्स केवल और केवल 79 ही बन पाएंगे। तो यहाँ पे जो एडमिशन का जो क्राइटेरिया वो बड़ा ही उलट सुलट हो जाएगा और उनके पूरे मार्क्स यहाँ पे नहीं आ पाएंगे। अब हम देख लेते हैं कि अगर लेस स्कोर, अगर इकोनॉमिक्स में लेस स्कोर होता है तो मान लीजिए वहाँ पे इकोनॉमिक्स में 70 और अकाउंट्स में 95 और इंग्लिश में 65 और मैथ्स में 62, तो यहाँ पे भी उसकी एवरेज जब बनेगी तो 76.65 बनेगी, लेकिन यहाँ पे भी साइलेंट है ये। तो यहाँ पे जो बिजनेस स्टडी का जो बनेगा उसमें 75 मार्क्स उसके बन पाएंगे। तो ये एक, एक केवल एक एग्जाम्पल है। तो इस तरह से यहाँ पे बच्चों के साथ कुछ ना कुछ यहाँ पे उनके मार्क्स उनके कम हो सकते हैं। तो ये मेरी ऑब्जर्वेशन थी, हो सकता है ये ऑब्जर्वेशन गलत हो, लेकिन आपकी ऑब्जर्वेशन इसमें क्या कहती है तो आप अपनी ऑब्जर्वेशन जरूर बताएं और साथ ही इसको वीडियो को शेयर और लाइक जरूर कर दें ताकि सभी के पास ये इन्फॉर्मेशन हो और सभी बच्चे अपने हक के लिए लड़ सकें। क्योंकि यहाँ तक जो भी आए हैं बच्चों ने की मेहनत, अभिभावकों की मेहनत वही है, तभी ये पेपर कैंसिल हो पाए हैं। अगर वो साइलेंट रह जाते तो ये पेपर यहाँ पे होते और कोरोना जैसी भयंकर बीमारी में उनको फंसना पड़ता। तो दोस्तों TECHY SIRJI YouTube चैनल पे आपका आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अपने व्यूज, अपने कमेंट्स जरूर लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि सीबीएसई से रिलेटेड और अन्य जानकारियों से रिलेटेड आप यहाँ पे ले पाए पूरी की पूरी जानकारियां। तो आपसे फिर मुलाकात होगी, जब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you TECHY SIRJI.